नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं राधिका। जलवायु परिवर्तन पर यूएन की आईपीसीसी की नई रिपोर्ट में भारत के प्रति एक चिंताजनक स्थिति पर फोकस किया गया है। आईपीसीसी दुनिया भर के हजारों वैज्ञानिकों का एक समूह है जो विश्व भर के नीति निर्माताओं को ध्यान में रखकर जलवायु परिवर्तन से संबंधित रिपोर्ट जारी करता है। अपनी नई रिपोर्ट में चेतावनी देते हुए आईपीसीसी ने कहा है कि अगर कार्बन उत्सर्जन में कटौती नहीं की गई तो भारत रहने लायक नहीं रह जाएगा। वैश्विक स्तर पर गर्मी और आर्द्रता ऐसे हालात उत्पन्न हो जाएंगे जो इंसान बर्दाश्त ही नहीं कर पाएगा। भारत उन देशों में से है जहां ये असहनीय हालात उत्पन्न होने वाले हैं। इससे भारत को गंभीर रूप से नुकसान पहुंचेगा। जलवायु परिवर्तन की वजह से आने वाले कुछ ही सालों में असामान्य गर्मी देखने को मिल सकती है और असामान्य रूप से भारी बारिश की परिस्थितियां भी पैदा हो सकती हैं। रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि बढ़ते तापमान से दुनिया भर में मौसम से जुड़ी भयंकर आपदाएं आएंगी। दुनिया पहले ही बर्फ की चादरों के पिघलने, समुद्र के बढ़ते स्तर और बढ़ते अम्लीकरण में अपरिवर्तनीय बदलाव झेल रहा है। मौसम बदलने के कारण ज्यादा या कम बारिश, बाढ़ की विभीषिका और लू के थपेड़े बढ़ सकते हैं। इसके अलावा बढ़ते तापमान के कारण कृषि उत्पादन में बड़े पैमाने पर कमी की आशंका जताई गई है, जिससे भारत भी अछूता नहीं रहेगा। रिपोर्ट में बढ़ते तापमान के कारण भारत में कृषि उत्पादन में बड़े पैमाने पर कमी की भी आशंका जताई गई है। रिपोर्ट में कहा गया है कि आने वाले साल में शहरी आबादी की संख्या तेजी से बढ़ने वाली है। अगले पंद्रह साल में देश की साठ करोड़ आबादी शहरों में रहेगी, जो मौजूदा अमेरिका की आबादी से दुगनी होगी। देश में सात हज़ार पाँच सौ किलोमीटर लंबा तटीय इलाका है। मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, विशाखापट्टनम, पुरी और गोवा जैसे इलाकों में ज़्यादा गर्मी पड़ सकती है। समुद्र का स्तर ऊपर जाने के कारण इन इलाकों में बाढ़ जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। यही नहीं, यहाँ चक्रवाती तूफानों का भी खतरा मंडराएगा। बड़े शहरी इलाकों से लेकर हिमालयी क्षेत्रों को बहुत ज़्यादा जोखिम का अनुमान है। उत्तराखंड जैसे इलाकों में चमोली जैसी त्रासदी बढ़ सकती है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।